RD SHARMA solution देख रहे हैं, CLASS 12 है ये, CHAPTER 2 Functions, Exercise है 2.1। यहाँ पर जो पहला सवाल है इसमें कहा गया है give an, give an example of a function. Function का एग्जाम्पल देना है और तीन पार्ट है। तो तीनों पार्ट बताने से पहले मैं आपको कुछ बताना चाहूँगा। इसमें वन वन और ऑन टू के बारे में बात की गई है। तो वन वन क्या होता है सबसे पहले तो आपको ये जानना होगा। अगर आप जानते हैं तो इसको एक बार रिवाइज कर लेते हैं। वन वन का मतलब ये होता है कि आपके पास एक सेट ये है, दूसरा सेट ये है। वन वन का मतलब होता है हर एक्स के लिए एक वाई होगा, केवल एक ही वाई होगा। ठीक है, मतलब केवल एक ही वाई होगा। देखिए एक से दो में जाएगा तो वो फंक्शन नहीं रहेगा, और अगर दो से एक में जाएगा, जैसे मान लीजिए ये है, तो ये वन वन नहीं रहेगा। वन वन मतलब हाँ कोई खाली बच सकता है यहाँ पे। ऑन टू क्या कहता है? ऑन टू कहता है कि ये पॉसिबल है लेकिन ये खाली नहीं बचना चाहिए। कहने का मतलब अगर आप ऐसे दो सेट बनाते हैं तो यहां पर ये तीनों की प्री इमेज होनी चाहिए, यहाँ पे तीनों की प्री इमेज होनी चाहिए। मतलब जैसे इस इनकी ये हो गई और इनकी ये हो गई और इनकी एक से तो नहीं हो सकता, इनकी प्री इमेज हो गई। मल्टीपल भी कर सकते हैं आप, जैसे एक ये हो गया, इनकी भी ये हो गई। यहाँ से कोई खाली नहीं बचना चाहिए, हर एक की प्री इमेज होनी चाहिए। तो इसी से इसकी डेफिनेशन भी बनती है। डेफिनेशन बता देता हूँ। जब भी हम वन वन करेंगे, चलिए क्वेश्चन से ही बता देता हूँ, इसको क्लियर कर देते हैं। क्वेश्चन से ही समझ में आ जाएगा आपको कि क्या कहना चाहते हैं। सबसे पहली बात यह है कि आपको जो फंक्शन है जो वन वन है और ऑन टू नहीं है, वो हम क्लेम कर रहे हैं कि वो कौन सा है, एफ एक्स बराबर थ्री एक्स प्लस टू। लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसमें डोमेन और रेंज जानना होगा आपको। डोमेन और रेंज क्या है, तो डोमेन और रेंज में देखेंगे तो वो फंक्शन इस तरीके से डिफाइन किया हमने, हमने खुद ही डिफाइन किया है कि वो होगा आपका z to z, यानी ये भी इंटीजर और ये भी इंटीजर, ध्यान रहेगा। तो वन वन के लिए जो कंडीशन होती है, मैथमेटिकल भी जो कंडीशन होती है, वो क्या कहती है, वो ये कहती है कि यदि x और y, x और y दो एलिमेंट है डोमेन में, किसके, इस फंक्शन के डोमेन में है, और एफ एक्स बराबर y है, एफ एक्स बराबर y, F Y है, तो इसका मतलब है कि x बराबर y होना पड़ेगा। कहने का मतलब कि अगर आप कहते हैं कि भाई ये x है, ये y है, एफ एक्स आप कह रहे हैं, एफ एक्स क्या होगा, यहां कोई वैल्यू होगी, ये एफ एक्स है और ये आपकी मान लीजिए एफ वाई है, तो अगर वन वन है तो ये एक ही कनेक्शन होना चाहिए। इसका मतलब अगर एफ एक्स बराबर एफ वाई है, अगर एफ एक्स और एफ वाई बराबर है तो इसका सीधा मतलब है कि ये एक्स और वाई एक ही होने चाहिए। ये एक ही हो सकता है तभी ये दोनों, अगर ये दोनों एक हैं तो ये दोनों एक ही होने पड़ेंगे। ऐसा नहीं हो सकता कि ऐसा हो जाए या ऐसा कोई कनेक्शन हो जाए। तो ये हम चेक करेंगे। तो हमारे पास क्या है, एफ एक्स बराबर थ्री एक्स प्लस टू है, उसको चेक कर लेते हैं। कैसे चेक करेंगे, एफ एक्स बराबर एफ वाई करेंगे। एफ एक्स क्या होगा, x three x plus two, और एफ वाई क्या है, यहाँ पर एफ वाई डालेंगे तो ये हो जाएगा थ्री वाई प्लस टू, उसको बराबर कर दीजिए थ्री वाई प्लस टू। तो इससे आपको क्या मिलेगा, टू से टू काट दीजिए, थ्री से थ्री थ्री डिवाइड कर दीजिए, तो एक्स बराबर वाई मिल गया। तो क्योंकि एफ एक्स बराबर एक्स एफ वाई है और अगर ये है तो एक्स को वाई के बराबर होना पड़ेगा, यही वन टू वन की कंडीशन है। तो ये ट्रू हो गया है ना, इसका मतलब वन टू वन है। अब हम आते हैं ऑन टू पे। अब ऑन टू की कंडीशन जरा समझिए, ये हटा रहा हूं मैं। ऑन टू की कमी कंडीशन ये है, हम यही ले रहे हैं थ्री एक्स प्लस टू ही ले रहे हैं, ये एफ एक्स है हमारा। ऑन टू की कंडीशन ये होती है कि हम मान के चलते हैं कि यहां पर कोई y है, ये क्या होता है डोमेन, ये क्या होता है रेंज। मतलब पहले तो पूरा कोडोमेन, इसमें जितनी भी वैल्यू होगी उसको कोडोमेन कहते हैं, और उसमें से जितनी भी मैचिंग हो जाएगी उसको हम रेंज कहते हैं। तो जितनी भी यहाँ पर वैल्यू है उसको हम कोडोमेन कह रहे हैं। मान लीजिए y इस कोडोमेन में है, मतलब ये सेट x है, ये y है, तो y में है, और कोडोमेन क्या है, z है, ये भी हम कह रहे हैं इंटीजर है, ये भी एक इंटीजर है। ये किस तरीके से y कैसे आया, y ऐसे आया, एफ एक्स बराबर y। अगर ये ऐसा है तब अगर ये ऐसा आता है तो आपको क्या मिल रहा है, x। क्या कंडीशन आएगी, हम x को देखेंगे, x क्या मिल रहा है। अगर एफ एक्स बराबर y है तो क्या इसके करस्पॉन्डिंग कोई x मिल रहा है? अगर हर y के साथ कोई ना कोई x जुड़ा हुआ है, इसका मतलब कि ये आपका ऑन टू है, ये वन वन है। और अगर कोई खाली बच जाता है, वन वन का मतलब सारे के सारे जो यहां पर दिखाई देंगे उनका यहां ना कहीं कोई ना कोई रिलेशन होना चाहिए। ऑन टू का मतलब यह है कि भाई इसमें कोई खाली नहीं बचना चाहिए, मतलब हर एक का एक प्री इमेज होना चाहिए। वन वन का केवल मतलब है कि आपका एक से एक ऐसा होना चाहिए, खाली बच सकता है। ऑन टू में ऐसा है कि वन वन ना हो चलेगा, लेकिन कोई खाली नहीं बचना चाहिए। तो यही है कि अगर कोई भी y है जिसका यहां पर x है, अगर हर एक y का हमें x एफ एक्स मिल जाए यहां पे, तो हम कहते हैं कि भैया ये ऑन टू है। तो इसको कैसे चेक करेंगे, हम मान के चलते हैं एफ एक्स बराबर y है, और एफ एक्स बराबर y को चेक करने के लिए क्या करेंगे, एफ एक्स क्या है आपका थ्री एक्स प्लस टू, ये हम मान के चल रहे हैं, ये y के बराबर है। चलिए x निकाल के देखते हैं। थ्री एक्स बराबर टू को यहाँ ला रहा हूँ, y minus two, x हो गया आपका y minus two by three. अब आप देखिए केवल, अच्छा ये जो y है और x है, ये कौन सी वैल्यू ले सकते हैं, ये z ले सकते हैं, इंटीजर ले सकते हैं। मैं आपसे कहता हूँ इसमें मान लीजिए थ्री डाल के देखिए क्या आता है, three minus two by three, क्या आएगा वन बाय थ्री। क्या वन बाय थ्री जेड है? नहीं है, इंटीजर तो नहीं है। इसका मतलब इस पर्टिकुलर डोमेन के लिए और इस पर्टिकुलर आपके कोडोमेन के लिए, या आप ये कहें कि एक्स और वाई के लिए ये वैलिड नहीं है, इसका मतलब ये ऑन टू नहीं है। ये भी जेड आता ना फिर, इसका मतलब कोई ना कोई ऐसा है जो यहाँ पर खाली बच जाएगा जिसकी यहाँ पर आपको प्री इमेज नहीं मिल रही है। ऐसे करते हैं। अब बाकी आप इस तरीके समझ जाएंगे। तो दूसरा जो हम ले रहे हैं, अच्छा ये आप कोई भी एग्जांपल ले सकते हैं, मैं तो आपको समझाने के लिए ले रहा हूं, आप कोई भी एग्जांपल ले सकते हैं जो आपको सही लगता है। सेकंड है which is not one one but onto, मतलब वन वन होना चाहिए लेकिन ऑन टू नहीं होना चाहिए, ये होना चाहिए ये नहीं होना चाहिए। तो वन वन के लिए क्या करते हैं हम, अब मैं आपको जो फंक्शन बता रहा हूं उसको ध्यान से देखिए, और जो डोमेन बता रहा हूं मतलब जो इसकी डोमेन रेंज है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। डोमेन इसकी है एफ, ये है इंटीजर से लेकर नेचुरल नंबर तक, और नेचुरल नंबर में यूनियन कर रहे हैं जीरो। नेचुरल नंबर तो वन टू थ्री काउंट होता है, हम इसे जीरो और कर रहे हैं, एक तरीके से आप कह दीजिए होल नंबर है। तो फंक्शन है हमारा एफ एक्स बराबर मॉड एक्स। तो वन वन के लिए क्या चेक करते हैं, पहला वन वन के लिए क्या चेक करते हैं, अगर मान लीजिए एक्स और वाई हमारे एलिमेंट है, एक्स और वाई एलिमेंट है, और जिसका एक ये एक्स है ये वाई है, इसका यहाँ एफ एक्स है और इसका यहाँ पर एफ वाई है, तो अगर एफ एक्स बराबर एफ वाई है तो एक्स और वाई को एक ही होना पड़ेगा। तो एफ एक्स और एफ वाई कर लेते हैं, एफ एक्स बराबर एफ वाई करते हैं, एफ एक्स क्या होगा मॉड एक्स, एफ वाई क्या होगा मॉड वाई। जब मॉड हटाएंगे तो क्या आएगा, चार कॉम्बिनेशन बनते हैं, दोनों प्लस हो सकते हैं, दोनों नेगेटिव हो सकते हैं, एक प्लस एक नेगेटिव, एक प्लस एक नेगेटिव हो सकता है। तो इसको कंबाइन करेंगे तो क्या लिखेंगे, x equals plus minus y, ये इसका कॉम्बिनेशन हो गया, जो भी चार केसेस है उसको कंबाइन करके लिख दिया। इसका मतलब क्या है कि एक्स और वाई बराबर नहीं है, एक्स और वाई को बराबर होना पड़ेगा ना, अगर वन वन है तो बराबर तो नहीं है, x equal to plus minus y है, इसका मतलब ये वन टू वन तो नहीं है। दूसरे पे आते हैं आप, कौन सा हम चेक कर रहे हैं, ऑन टू चेक कर रहे हैं। ऑन टू में क्या होगा, ऑन टू पे हम मान के चलते हैं कि हमारे पास एक y है और यहां पर एक एफ एक्स है, ठीक है, y और एफ एक्स है, इस y आपके कोडोमेन में है, एफ एक्स निकालने पर y आया आपका। और अब हम x को चेक करेंगे कि x क्या आता है, इस, इस अगर हम एफ एक्स बराबर y कह रहे हैं तो क्या x है इस डोमेन में? अगर कोई x होगा और इसके साथ y रिलेटेड होगा, इसका मतलब हर एक y के साथ एक x रिलेटेड है, और वही ऑन टू की कंडीशन है कि यहाँ कोई खाली नहीं बचना चाहिए, ऑन टू में यह है कोई खाली नहीं बचना चाहिए। तो इसको करके देखते हैं, एफ एक्स बराबर वाई, एफ एक्स क्या है आपका, एफ एक्स ये है मॉड एक्स, मॉड एक्स बराबर वाई कर देते हैं। अब इसमें भी एक केस बनेंगे, या तो वाई बराबर प्लस एक्स बनेगा या वाई बराबर माइनस एक्स बनेगा, क्योंकि मॉड एक्स जो होता है उसका होता है कि अगर x x greater than equal to zero और नेगेटिव एक्स अगर एक्स लेस देन जीरो ऐसा आता है, तो प्लस वाई को आप प्लस माइनस एक्स को लिखेंगे, एक्स बराबर आ गया प्लस माइनस वाई। तो अगर हम एफ एक्स बराबर वाई कह रहे हैं और हम ये देख रहे हैं कि भाई हम एक y लिया हमने और उसके लिए एफ एक्स है लेकिन x नहीं निकल रहा, कोई कोई ऐसा एफ एक्स है ही नहीं जिसके लिए y निकल रहा है, तो कोई ऐसा है होगा जो बाकी रह गया होगा। इसका मतलब तो यही है ना, अगर x और y में वो कंडीशन, मतलब x y को नहीं डेसिफर कर रहा है या निकाल नहीं पा रहा है, इसका मतलब ये क्या है, ऑन टू नहीं है। लेकिन x बराबर प्लस माइनस प्लस माइनस y से क्या किया आपने, ये y जो है और x है दोनों इंटीजर है, और हमने क्या कहा था कि भाई ये हमारा z है और ये हमारा नेचुरल नंबर है। तो आप देखिएगा हर एक वैल्यू के लिए x के लिए, मतलब हर एक x के लिए y वैल्यू है, y तो मिल रही है ना, गलत तो नहीं है, क्योंकि y आप जो भी एलिमेंट आ रहा है वो तो कोई ना कोई वैल्यू दे रहा है, इनवैलिड नंबर तो नहीं दे रहा ना ये, जैसे आपका पिछले क्वेश्चन में वन बाई थ्री दिया था, क्योंकि हमने माना ही डोमेन रेंज इस तरीके से। इसका मतलब हर एक एलिमेंट जो यहां पर है कोडोमेन में उसकी यहां पर प्री इमेज है, इसीलिए ये ऑन टू है, राइट। तीसरे पे आते हैं। तीसरा कहता है which is neither one one nor onto, तो वन वन नहीं होना चाहिए और ऑन टू भी नहीं होना चाहिए, दोनों ही नहीं होने चाहिए। तो उसको कैसे करेंगे, और फंक्शन बहुत ध्यान से देखेंगे। फंक्शन हमारा जो है वो फंक्शन कहता है z, इसको s लिख देते हैं, z to z है, मतलब इसका डोमेन भी और इसका कोडोमेन भी दोनों इंटीजर है। और फंक्शन जो है वो किस तरीके से डिफाइन किया गया है, वो है two x square plus one. अब इसमें वन वन चेक कर लेते हैं। पहला क्या करना है, वन टू वन चेक करना है। वन टू वन चेक करने का मतलब समझ गए आप, वन टू वन का चेक चेक करने का मतलब ये है, अगर हम ये एक्स और वाई माने यहाँ पर, ये एक्स और वाई है और इसके लिए एफ एक्स यहाँ है और इसके लिए एफ वाई यहाँ है। अगर आप कहते हैं एफ एक्स बराबर एफ वाई है, इसका सीधा मतलब है कि एक्स और वाई को भी एक ही होना पड़ेगा, क्योंकि वन टू वन है, एक के लिए एक ही हो सकता है। तो एफ एक्स बराबर एफ वाई करें, एफ एक्स इसमें एक्स डालिए two x square plus one आएगा, इसमें वाई डालिए two y square plus one आएगा, वन वन हटा दीजिए यहाँ से और टू टू भी डिवाइड कर दीजिए, इसको यहाँ ले आइए, या या आप x square minus y square बराबर जीरो कर सकते हैं। इससे आपको x minus one x minus y और एक्स प्लस वाई बराबर जीरो मिलेगा। इसका मतलब एक्स बराबर वाई, एक्स बराबर माइनस वाई, तो यहाँ से भी मिल सकता था आराम से, लेकिन हम इसको पूरा करके दिखाएंगे। तो एक्स बराबर प्लस माइनस वाई आ रहा है। इसका मतलब क्या है कि एक एक्स के लिए ये एक्स की दो वैल्यू आ रही है, जबकि एक्स और एक्स बराबर वाई आना चाहिए था, तो एक्स और वाई बराबर नहीं आ रहे हैं, ठीक है जी, एक्स और वाई बराबर नहीं आ रहे हैं, इसका मतलब एक्स की दो वैल्यू आ रही है, ये वाई भी ये भी y, plus y minus y, तो इसका मतलब ये वन वन तो नहीं है, वन वन कैंसिल हो गया। सेकंड पे आते हैं आपका, अब हम ऑन टू चेक कर रहे हैं। ऑन टू में क्या करेंगे, हम सबसे पहले मान के चलते हैं कि भाई हमारे पास एक y है जो एफ एक्स से आया है, एफ एक्स बराबर y है इस डोमेन और रेंज में, और हम देखते हैं एक्स और वाई में क्या रिलेशन है, क्या एक्स वाई दे रहा है, क्या हर एक y के लिए x defined है? क्या हर एक x के लिए y, हर हर एक y के लिए x defined है? क्या हर एक y के लिए एक यहाँ पर प्री इमेज है? क्या इसके लिए यहाँ पर एक इमेज है? मतलब कोई खाली तो नहीं बचा है, मतलब हमको ये चेक करना है। बेसिकली इसमें क्या होता है कि हमको ये चेक करना है कि यहाँ कोई खाली नहीं बच रहा हो, कोई एक आध फ्री ना बच रहा हो, तो हर हमको y से x पे जाना है, है ना। यहाँ से अगर हम चेक करेंगे हर एक रिलेटेड है तो, तो फंक्शन में तो होता ही है कि यहाँ का कोई खाली नहीं बचना चाहिए। खैर anyways f x equal to y हो गया। तो एफ एक्स क्या है आपका, इसमें two x square plus one है, तो लिखते हैं two x square plus one बराबर वाई, इसको यहाँ कर देते हैं टू एक्स स्क्वायर बराबर y minus one, x square हो जाएगा y minus one by two. अब इसमें x बराबर आपका plus minus under root y minus one by two. ध्यान रखिए कि ये हमारा हमने z to z लिया है, यानी इंटीजर होना चाहिए। अब जरा कोई वैल्यू डाल के देखिए, मान लीजिए चार और डाल के देखिए, इसमें क्या आएगा, under root four minus one by two, यानी कि आपका थ्री बाई टू आ गया अंडर रूट। अब under root three by two plus minus, ये ये तो आपका इंटीजर में आता ही नहीं है, this does not belong to Z, तो ये ऑन टू भी नहीं है। बस ये आपको देखना है। एक्स, क्या एक्स मिल रहा है हर वाई के लिए? नहीं मिल रहा ना, ये एक्स कहाँ मिल रहा है हमको, इसलिए ये ऑन टू भी नहीं है। चलिए साहब, अगला जो आपका बनता है वो है question number two, which of the following functions from A to B are one one and onto. इसका बहुत आसान तरीका मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए, आप बुक पढ़ रहे होंगे, इसके एग्जाम्पल भी देख रहे होंगे, आपको पढ़ाया भी जा रहा होगा, सब कुछ आप कर रहे होंगे। मैं हमारा ये काम है कि भाई थोड़ा सा अलग चीज़ बताई जाए, कोई ऐसी ऐसी टेक्निक या ऐसा ट्रिक बताई जाए जिससे आपको ये चीज़ दिमाग में बैठ जाए। तो ए और बी है। अब देखिए मैं आपके सामने केवल ये सेट बनाऊंगा और आपको क्लियर पता चल जाएगा कि ये वन वन है या ऑन टू नहीं है। आपको वन वन और ऑन टू का बस ये क्लियर होना चाहिए कॉन्सेप्ट। देखें ये ए है वन टू थ्री, चलिए वन टू थ्री, ये है थ्री फाइव सेवन, तो थ्री फाइव सेवन। अब आपको फंक्शन क्या मिला वन थ्री, तो वन को थ्री से मैप कर दीजिए, टू फाइव, टू को फाइव से मैप कर दीजिए और थ्री को सेवन से मैप कर दीजिए। ठीक है जी। अब देखिए कोई हर एक का एक मैपिंग है, इसलिए इसका मतलब वन टू वन है। कोई भी यहां पर खाली बचा है, अगर ये बी सेट को देखें, कोई भी बी में खाली बचा है, नहीं बचा है, इसका मतलब ये ऑन टू भी है। बस ऐसे करना है, सॉल्यूशन तो आपके सामने है, ऐसे लिखना ऐसे है। अगर आपका एग्जाम वगैरह आएगा तो प्रॉपर ऐसे लिखना है ना। ये भी बता देता हूं आपको इसी तरीके से, ये कितना आसान हो जाता है ज्योमेट्रिकली या सेट वाइज बहुत अच्छा हो जाता है। ए आपका ये है और बी आपका ये है। ए में क्या है टू थ्री और फोर, बी में क्या है ए बी सी। अब टू ए, टू से ए को लिंक कर दीजिए, थ्री बी फंक्शन है आपका, थ्री से बी कर दीजिए, फोर सी, फोर को सी से कर दीजिए। वन वन के लिए क्या चेक करेंगे, सबका एक एक इमेज एक प्री इमेज, मतलब यहां से एक ही लिंक होना चाहिए, मल्टीपल लिंक नहीं होनी चाहिए। तो इसका मतलब ये वन वन है। ऑन टू के लिए क्या चेक करते हैं कि इस सेट में जो दूसरा आपका सेट है उसमें कोई खाली नहीं बचना चाहिए, तो कोई खाली बच रहा है, नहीं बच रहा है, इसका मतलब ये ऑन टू भी है, दोनों है। तीसरे में आते हैं, ये ए बी सी डी, देखिए मेरी हैंडराइटिंग पे बिल्कुल मत जाइएगा, बहुत ही ज़्यादा सुंदर है। कई लोग कमेंट करते हैं कि भाई अच्छा लिख लिया आप, जो जो चीज़ हो गई वो तो हो गई ना, अब क्या कर सकते हैं। मैं आपको, मैं तो बहुत अच्छा लिखने की कोशिश करता हूँ, ये मेरी सबसे अच्छी हैंडराइटिंग है। चलिए ए एक्स, ए को एक्स से रिलेट करिए, बी एक्स, बस यही गड़बड़ दिख रही है आपको ना, सी जेड और डी जेड। पहली चीज़ तो यह है कि एक एक से रिलेटेड नहीं है, मतलब अगर मैं इसको बॉयफ्रेंड का सेट मानूं, इसको गर्लफ्रेंड का सेट मानूं, तो एक गर्लफ्रेंड की एक गर्लफ्रेंड के दो बॉयफ्रेंड है, ये कभी नहीं हो सकता। हमेशा वन टू वन में एक बॉयफ्रेंड एक गर्लफ्रेंड, ये तो वन वन तो फेल हो गया। अब आप देखिए इसमें ऑन टू है कि नहीं। ऑन टू में क्या होता है कि कोई भी लड़की खाली नहीं बचनी चाहिए, सब उसका बॉयफ्रेंड होना ही होना चाहिए। यहाँ आपको वाई खाली मिल रहा है, इसका मतलब ये ऑन टू भी नहीं है। अब तीसरा ले रहे हैं, इसमें है prove that the function N to N defined by f x this x square plus x plus one is one one but not onto. तो अब तो तरीका समझ गए आप, पहला वाला जो क्वेश्चन था उसमें तीन तीन पार्ट ऐसे देख लिए कि हम बहुत अच्छे तरीके से समझ चुके हैं। तो हमको one one onto check करना है, तो हमारे पास क्या है, इन्होंने बाकायदा आपको फंक्शन भी दे रखा है, इसकी डोमेन रेंज भी दे, दे रखी है किस सेट में है, और फंक्शन भी दे रखा है। तो वन वन के लिए हम क्या करते हैं, वन वन के लिए हम एफ एक्स बराबर एफ वाई कर देते हैं बस, और देखते हैं कि एक्स बराबर वाई आता है कि नहीं आता है। तो x square plus x plus one को बराबर कर दीजिए y square plus y plus one, one one को हटा दीजिए, इसको यहाँ ले आइए, x square minus y square और प्लस एक्स माइनस वाई, इसको लिख सकते हैं हम एक्स माइनस वाई और एक्स प्लस वाई, और ये एक्स माइनस वाई बराबर zero, x minus y common ले लीजिए, तो क्या बनेगा x plus y plus one बराबर जीरो। अब आप देखिए ये जो है नेचुरल नंबर है, नेचुरल नंबर हमेशा वन से शुरू होता है, वन टू थ्री फोर ऐसे ना। तो अब इसमें देखिए ये अगर नेचुरल नंबर है, मान लीजिए एट है, ये टू है, ये तो कोई भी नंबर आपका हमेशा वन से ऊपर आएगा क्योंकि वन तो जुड़ा हुआ है, ये जीरो तो नहीं हो सकता, ये कभी भी जीरो नहीं होगा। एक्स माइनस वाई जीरो हो सकता है, तो एक्स माइनस वाई को ही जीरो लिखेंगे तो एक्स बराबर वाई आ गया, और यही हम चाहते थे वन टू वन। इसका मतलब ये फंक्शन वन टू वन है। सेकंड पे आइए, ऑन टू चेक कर रहे हैं। ऑन टू कैसे चेक करेंगे? सबसे पहले क्या है कि हम या तो उस तरीके से चेक करें जैसे अभी तक हमने सीखा है, या फिर सबसे अच्छा तरीका यह है कि जब इस तरीके से बड़े सवाल होते हैं या जिसमें बहुत मेहनत करने की जरूरत नहीं होती है, तो हम क्या करेंगे, इसमें क्या बोलेंगे कि भाई हमारे पास ये है f x, x square plus x plus one, ये है ना। अब इसमें नेचुरल नंबर सबसे कम क्या होता है, नेचुरल नंबर वन होता है, इससे कम तो नहीं होता, तो वन नंबर है, इसमें इसी को डाल के देख लेते हैं, one square plus one plus one यानी कि हो गया थ्री। अब ये तीन देखिएगा, इसका मतलब ये है कि एक सेट ये है, एक सेट ये है। जो मिनिमम आप जब वन डालेंगे मिनिमम इस सेट में एफ एक्स में, मिनिमम डालेंगे तो आपका कितना आएगा, तीन। ये भी तो नेचुरल नंबर का सेट है, मतलब वन टू इसके पहले रहा होगा, इसके बाद फोर आएगा, ये भी वन टू थ्री फोर ऐसे करके रहा होगा। इसका मतलब वन टू बच गया, वन टू कभी आई नहीं, आएगा ही नहीं। आपने मिनिमम डाला ना, इससे कम तो आप डाल ही नहीं सकते, वन तो मिनिमम नेचुरल नंबर है, इसको डालेंगे तो भी तीन आ रहा है, मतलब वन और टू का क्या हुआ, तो यहाँ पर वन और टू बच गए जिसकी कोई प्री इमेज नहीं है, इसका मतलब ये ऑन टू भी नहीं है। क्वेश्चन नंबर फोर, अच्छा क्वेश्चन नंबर फाइव के भाई साहब पार्ट है बहुत जबरदस्त, कम से कम इसमें मुझे दिख रहे हैं बारह, बारह पंद्रह, पंद्रह सोलह तो है ही पार्ट, तो वो अलग से हम लेंगे। एक ही क्वेश्चन के सोलह पार्ट हैं, वो मतलब एक अलग तरीके से एक एक्सरसाइज बनानी चाहिए थी इनको। अब क्वेश्चन नंबर फोर देखेंगे, इसमें कहा गया है ए, ये सेट दिया हुआ आपको ए माइनस वन जीरो वन, उसके बाद फंक्शन दिया हुआ है आपको x comma x square, x belongs to A, function दिया हुआ है। अगर आप ये समझ गए ना कि जो आपको फंक्शन दिया हुआ है और साथ में जो ये दिया हुआ है जो डोमेन रेंज, वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है, खासतौर पे जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए डोमेन रेंज समझना बहुत जरूरी होता है। तो ये है आपके पास। अब आपको बताना है कि ये neither one one nor onto, ना वन वन है ना ऑन टू है। तो इसमें क्या करते हैं, हमारे पास केवल ऑप्शन ये है तो इसी से चेक कर लेते हैं। आप देखिए फंक्शन क्या है आपके पास, x comma x square, तो x comma x, x करेंगे तो एक्स स्क्वायर आएगा, यानी एफ वन करेंगे, ये वन डालेंगे तो आपका क्या आएगा, एक्स स्क्वायर, यानी बेसिकली y बराबर एक्स स्क्वायर फंक्शन है ये, ये जो ये x होता है ये y होता है, तो y क्या है आपका एक्स स्क्वायर है, तो ये ऐसे लिखेंगे। तो एफ वन इसकी जगह वन डाल के देखिए y कितना आ रहा है वन, लेकिन माइनस वन डाल रहे हैं तो क्या आ रहा है, ये भी वन आ रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि वन और माइनस वन के लिए दोनों के लिए वन आ रहा है, तो वन वन कहाँ हो रहा, नहीं रहा ना, वन वन तो रहा ही नहीं इसका, इसका मतलब तो ये आपका वन वन नहीं हुआ। यहां से हमने इसी से चेक कर लिया। अगर आप सर्जेक्टिविटी चेक करना चाहते हैं, ये इसको हम कहते हैं इंजेक्ट, इंजेक्टिविटी, और उसके बाद दूसरा है सब्जेक्ट, सब्जेक्टिविटी ऑन टू वाला। ऑन टू के लिए क्या है आपके पास, आपको बताया गया है कि ये जो ए है, ए सेट हुआ है, वो ए मतलब कोडोमेन, ये भी आपका माइनस वन जीरो वन है और ये भी आपका माइनस वन जीरो वन है, यही इसी से आएगा, ये आपका डोमेन है, ये कोडोमेन है। अब इसमें हमको चेक करना है क्या ऑन टू फंक्शन, तो ऑन टू के लिए क्या करेंगे, ऑन टू के लिए पहले आप देखिए एफ वन डालिए, एफ नेगेटिव वन डालिए और एफ जीरो डालिए, बस सीधा ये करके देख लीजिए। एफ नेगेटिव वन डालेंगे तो क्या बचेगा, ये मैंने आपको बताया, वन स्क्वायर मतलब वन, नेगेटिव वन के लिए भी वन, जीरो के लिए जीरो। तो अब देखिए एफ वन मतलब नेगेटिव वन जीरो के लिए जीरो, सॉरी जीरो के लिए जीरो, वन और नेगेटिव वन के लिए वन वन, तो वन और नेगेटिव वन, वन और नेगेटिव वन डाला हमने तो वन आ रहा है, मतलब ये और ये। फिर से बना देता हूँ इसको थोड़ा साफ, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि वन वन मतलब अगर हम नेगेटिव वन वन डालेंगे तो वन आएगा, ये और ये, जीरो डालेंगे तो जीरो आएगा, ये तो बच गया, इसका तो कोई प्री इमेज है ही नहीं, इसका मतलब ये ऑन टू भी नहीं है, क्योंकि कोडोमेन तो इसका पूरा है लेकिन इसका रेंज केवल जीरो वन है। कोडोमेन पूरा होता है और जो जो मैचिंग होती है उस वो वाले नंबर्स को हम रेंज कहते हैं। जैसे मैंने बताया क्वेश्चन नंबर फाइव अपने आप में एक बहुत बड़ा वो है एक्सरसाइज, क्योंकि पंद्रह सवाल है, तो उसको हम अगली बार लेते हैं। बीस सवाल हैं, दो चार पार्ट में होंगे ये। शुक्रिया, मेहरबानी आप सभी।